अभी हम लोग बापू धाम मोतिहारी के चरखा पार्क में और सामने यहाँ पे सत्यमेव जयते लिखा हुआ और नीचे एक चरखा का भी तस्वीर बना हुआ है जिसको आप देख पा रहे होंगे। और यहाँ से हम देश को शर्मसार करने वाली एक तस्वीर दिखाने जा रहे हैं। आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और तस्वीर देख करके यहाँ कमेंट बॉक्स में अपना विचार जरूर रखिएगा। आइए थोड़ा सा आगे आइए, आप यहाँ से दिखाते हैं उन तस्वीरों को गद्दारों ने यहाँ पे क्या कार्य किया है। यहाँ पे आप साफ तौर पर देख पा रहे होंगे कि कपड़ा से एक चीज़ को ढका गया है, पता इसमें क्या है? आपके स्क्रीन पर एगो फिर आपके स्क्रीन पर एगो पिक्चर चल रहा होगा जिसको साफ तौर पे आप देख पा रहे होंगे कि इसी पर परसों तक राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की एक प्रतिमा बनी हुई थी जो सुरक्षित था, लेकिन कल के डेट में यहाँ के देश के कुछ गद्दारों ने प्रतिमा को क्षतिग्रस्त कर दिया और महात्मा गांधी जी के दोनों पैरों को तोड़ करके उनका प्रतिमा को नीचे फेंक दिया था, जिसकी भी पिक्चर हम आपको दिखा रहे हैं। एक समय था जब बापू ने अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन चलाने के लिए यहाँ के लोगों ने बापू को चंपारण में बुलाया था, जिस दिन को आज भी याद किया जाता है और उसकी जयंती भी यहाँ पे मनाई जाती है। लेकिन ये एक ऐसा समय आ गया कि एक समय था जब लोगों ने बापू को यहाँ पे बुलाया था और ये एक ऐसा समय आ गया कि देश के गद्दारों ने बापू के अस्तित्व को यहाँ से मिटाने का प्रयास कर रहा है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं कि ये घटना केवल यहाँ का नहीं है, इस प्रकार की बहुत सारी घटनाएं चंपारण में हो रही है। इस चंपारण को देश विदेश यानी कि पूरे संसार के लोग चंपारण को जानते हैं राष्ट्रपिता की कर्मभूमि के नाम से, और यहाँ के लोगों के द्वारा उनके साथ क्या अमानवीय व्यवहार किया जा रहा है जिसको आप साफ तौर पर देख के तस्वीरों में समझ पा रहे होंगे। ये बहुत ही शर्मसार करने वाली घटना है। हालांकि ये तो जिला मुख्यालय है, यहाँ पे जैसा ही यहाँ के स्थानीय लोगों ने प्रशासन को इस बात की जानकारी दी थी, प्रशासन ने तुरंत पहुँच करके अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ एफ I R दर्ज किया और उचित कार्रवाई करने का संदेश भी दिया है। यहाँ पे उनके जो टूटे हुए भाग है पैर के, उसको इस कपड़ा से ढक दिया गया है। लेकिन इस प्रकार की बहुत सारी घटनाएं गांव में भी होती है। हालांकि तीन दिन, तीन से चार दिन पहले हम लोगों ने घोड़ासहन प्रखंड के भेलवा बाजार से भी एक तस्वीर दिखाई थी। चंपारण सत्याग्रह के 100 साल पूरे होने के बाद 2017 में वहां पे माता कस्तूरबा गांधी और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी की एक प्रतिमा स्थापना की गई थी, जिसकी भी तस्वीर आपके स्क्रीन पे चल रही होगी। हालांकि स्थापना के 2017 में ही, स्थापना के कुछ दिनों के बाद ही असामाजिक तत्वों के अशिक्षित लोगों ने महात्मा गांधी जी के प्रतिमा को क्षतिग्रस्त कर दिया, उनके गर्दन को तोड़ दिया था और पाँच साल तक उनकी प्रतिमा बिना गर्दन के ही रही। लेकिन सभी लोग चुपचाप इस तमाशा को देखते रहे। हम लोगों ने जब खबर बनाने के लिए वहाँ पे पहुँचा तो हम लोगों ने देखा कि वहाँ पे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी की प्रतिमा है ही नहीं। पहले तो सर टूटा हुआ था और कुछ लोगों ने उनके धड़ को भी गायब कर दिया था, जिसकी भी तस्वीर आपके स्क्रीन पर चल रही होगी। अब ये बताइए कि जिस चंपारण को देश विदेश के लोग राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के कर्मभूमि के नाम से जानते हैं और यहीं से आज़ादी की लड़ाई लड़ करके उन्होंने देश को आज़ाद करवाने का काम किया था, और आज एक ऐसा समय आ गया कि देश के गद्दारों ने उनके अस्तित्व को बार बार यहाँ से मिटाने का प्रयास कर रहे हैं और सभी लोग चुपचाप देख रहे हैं। हालांकि इसमें प्रशासन की कोई गलती मैं नहीं कहूँगा, हालांकि प्रशासन की गलती इसलिए नहीं है, वे लोग भी क्या करेंगे, उनको क्या पता था कि ऐसे भी कुछ गद्दार हमारे समाज में हैं जिन्होंने हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को इस प्रकार से व्यवहार करने का काम किया है। और यहाँ पे चरखा पार्क का अगला भाग है, वहाँ पे महात्मा गांधी जी को मानने वाले और उनके विचारों के अनुसरण करने वाले कुछ लोग धरने पर बैठे हुए हैं। आइए उनसे भी हम बात करके कुछ और जानकारी जुटाने का प्रयास करते हैं।
यह बापू धाम मोतिहारी के चरखा पार्क का मुख्य गेट है और यहाँ पे तस्वीरों में आप देख पा रहे होंगे कि बापू के चरखा को भी यहाँ पे बनाया गया है और यही वह जगह है जहाँ के असामाजिक तत्वों के कुछ लोगों ने बापू के प्रतिमा को क्षतिग्रस्त किया है। हालांकि प्रशासन उचित कार्रवाई कर रही है और यहाँ पे तमाम वो लोग बैठे हुए हैं जो महात्मा गांधी जी के विचारों का अनुसरण करते हैं और उनको अपना मानते हैं और इस संबंध में मैं उनसे भी कुछ जानकारी जुटाने का प्रयास करता हूँ और आगे क्या कार्रवाई हो रही है उस संबंध में मैं बात करता हूँ।
अध्यक्ष।
सबसे पहले तो मैं आप लोगों का आभार प्रकट करता हूं इसलिए कि आप लोग इस महान प्रतिमा को तोड़े जाने के बाद में यहाँ पे धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। आगे क्या कहना चाहेंगे आप इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना के बारे में?
देखिए, हम लोग गांधी को मानने वाले लोग हैं, गांधी के विचारों पर चलने का प्रयास करने वाले लोग हैं। और यह जो घटना हुई है इस जगह पर, यह वो जगह है जहां बापू ने सत्याग्रह का सबसे पहला प्रयोग किया और सफल हुए। और इसी जगह, उस जगह से जहां से मोहनदास करमचंद्र गांधी बापू और महात्मा बने, उस स्थान पर उनकी एक तो मूर्ति लगी, वो भी बहुत विलंब से, और वो भी आतताइयों द्वारा उसको खंडित करना, यह पूरे राष्ट्र का अपमान है। हम इसकी घोर भर्त्सना करते हैं और प्रशासन से मांग करते हैं कि जिस, जिन लोगों ने भी यह कृत्य को किया है उन पर सख्त सख्त कार्रवाई की जाए।
अच्छा, आज से 105 वर्ष पहले की अगर बात देखी जाए तो यहाँ के लोगों ने ही बापू को निमंत्रण देकर के चंपारण में सत्याग्रह के लिए बुलाया था और उनका जो भी प्रयास रहा वो प्रयास सफल रहा। उन्होंने देश की आज़ादी की प्रथम लड़ाई यहाँ से लड़ी और देश को आज़ाद भी करवाने का काम किया। अब इन सभी घटनाओं से क्या लगता है कि यहाँ के कुछ असामाजिक तत्वों के लोग हैं जो बापू के अस्तित्व को चंपारण से समाप्त करने का ही प्रयास करते हैं?
देखिए, यह घटना सिर्फ मोतिहारी की नहीं है। अगर आप याद करेंगे तो इस देश में पता नहीं कुछ लोग हैं, कुछ इस विचार के लोग हैं जिनको गांधी की प्रतिमाओं से बहुत चिढ़ है और यह सभी स्थानों पर, पूरे देश के स्थानों पर अनेकों बार गांधी की प्रतिमाओं को तोड़ने का काम हुआ है।
आपके विचारों से मैं सहमत हूं और मैंने तीन चार दिन पहले घोड़ासहन प्रखंड के भेलवा बाजार से भी एक तस्वीर दिखाई थी जिसकी मामले की जानकारी शायद आप लोगों की होंगी कि अगला विगत पाँच वर्षों तक महात्मा गांधी जी की जो प्रतिमा थी बिना गर्दन का यानी बिना सर का था, लेकिन हम लोगों ने जैसे खबर बनाने के लिए वहां पे पहुंचा तो हम लोग तस्वीरों को देख करके भौचके रह गए, इसलिए कि वहां से उनके प्रतिमा को ही समाप्त कर दिया गया है।
लेकिन जी हाँ, एकदम है, हम गए थे वहाँ जी।
केवल माता कस्तूरबा गांधी जी की प्रतिमा है लेकिन राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी की प्रतिमा नहीं। उस घटना के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, वही तो मैं कह रहा हूँ कि यह पूरे देश में, चाहे वो भेलवा में तोड़ा गया हो, चाहे वो स्टेशन पर या मोतिहारी बापूधाम रेलवे स्टेशन पर उनका उनका छड़ी तोड़ दिया गया था। तो यही जो घटनाएं होती हैं, ये कुछ लोग ऐसे हैं जिनको लगता है कि मूर्ति तोड़ देंगे तो गांधी का विचार मर जाएगा। अरे गांधी मूर्ति से नहीं है, गांधी किताबों से नहीं है, गांधी विचार हैं। गांधी का, का, का जो जो then है इस देश को, वो अमर अजर और अमर है, वो हरदम अजर अमर रहेगा। और हम लोगों को दुख इस बात की है कि मोतिहारी जैसे जगह पर जहाँ सब कुछ गांधी में होना चाहिए, वहाँ पर भी ऐसे गए गुजरे लोग हैं जो लोग गांधी के अपमानित करने का कार्य कर रहे हैं, प्रतिमा को तोड़ रहे हैं, हम लोग इसके लिए शर्मिंदा हैं, पूरा जिलावासी शर्मिंदा है।
हालांकि यह हालांकि यह तो जिला मुख्यालय यहाँ पे प्रशासन है, जल्द ही मामले का संज्ञान लेगा और उचित कार्रवाई करने का काम भी और प्रयास भी कर रहा है। लेकिन और सभी जगहों की बात करें जहाँ पे महात्मा गांधी के प्रतिमा के साथ दुर्व्यवहार किया जाता है, शायद प्रशासन एक बार ऐसे असामाजिक तत्वों के लोगों के खिलाफ अगर सख्त कार्रवाई कर देगी ना, तो मैं दावे के साथ यह बात कर रहा हूँ, यदि जिस दिन सख्त कार्रवाई किसी के खिलाफ हो जाती है उसके बाद से इस प्रकार का व्यवहार यहाँ पे बंद हो जाएगा। और कुछ और लोगों से हम विचार लेते हैं, इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना के बारे में क्या कहना चाहेंगे आप?
ये तो काफ़ी निंदनीय घटना है। चंपारण बापू की कर्मभूमि रही है और ये चंपारण में ही बापू की प्रतिमा को इस तरह से तोड़ा गया है, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। मैं एक स्वतंत्रता सेनानी की पुत्री हूँ और यहाँ स्वतंत्रता सेनानी संगठन की अध्यक्ष, कार्यकारी अध्यक्ष भी हूँ। हमारी संग, हमारा संगठन इसकी घोर निंदा करता है और प्रशासन से मांग करता है कि इसकी समुचित व्यवस्था की जाए और दोषियों पर कार्रवाई अविलंब की जाए।
कार्रवाई भी सख्त तरीके से होनी चाहिए। यदि ऐसे दुर् दुर्भाग्यपूर्ण घटना को अंजाम देने वाले व्यक्तियों को फांसी पे भी चढ़ा दिया जाए तो वो भी उसके लिए कम होगा। इसके लिए काफ़ी सख्त कार्रवाई करनी चाहिए ताकि आगे इस प्रकार की कोई भी घटना नहीं हो। और बताते चले यह भी बात कि जिस चंपारण से बापू ने पूरे देश को सुरक्षित किया था, आज खुद उस चंपारण में हमारे बापू सुरक्षित नहीं है, जो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है इस देश के लिए। यहाँ पे चरखा है, पीछे उनकी प्रतिमा थी, चरखा तो है, हालांकि कुछ लोग आराम मतलब कि प्रिंट मीडिया के हिसाब से चरखा को भी तोड़ने का प्रयास किया गया था शायद से।
हाँ, शायद चरखा को भी तोड़ने का प्रयास किया गया है और बापू के ये कर्म भूमि चंपारण में यू कुछ असामाजिक तत्वों के द्वारा जो बापू के प्रतिमा को तोड़ा गया है, ये हम चंपारण वासियों काफ़ी शर्मिंदा हैं और ये घोर निंदनीय काम है। जिस चंपारण को बापू ने अपना कर्म भूमि बनाया और यहाँ से उन्होंने सत्याग्रह शुरू की, चंपारण का नाम हमारे देश में ऊपर उठाने का काम किया। चंपारण गौरवान्वित है बापू की कर्म भूमि भूमि होने के नाते। आज वही चंपारण शर्मिंदा से सर नतमस्तक है कि यही के असामाजिक तत्व जो गांधी जी की प्रतिमा को तोड़ने तोड़ दिए, काफ़ी मर्माहत है मन। और ये भी है कि कल प्रशासन के लोग पहुँचे थे, यहाँ के प्रशासन पूरा मुस्तैद है और हमको लगता है कि यहाँ का प्रशासन का भरपूर सहयोग मिलेगा और जिसने भी जो किया वह काफ़ी निंदनीय काम किया और चंपारण वासियों के लिए ये कलंक की बात है। जो चंपारण गौरव रहा है, हमारे देश का नाम ऊंचा किया, यही चंपारण बापू की कर्म भूमि, आज वही चंपारण शर्म से शर्मसार है।
अब देश हमारी दो तरह की समस्याओं से जूझ रहा है। पहली समस्या तो देश के बाहर बैठे दुश्मन जो हमारे देश के खिलाफ हथकंडे अपनाते जा रहे हैं, और दूसरी समस्या हम उनसे परेशान है जो हमारे देश के अंदर जो गद्दार बैठे हुए हैं, जो खाते तो इंडिया की हैं लेकिन गुणगान किसी और देश की करने का प्रयास करते हैं और इस प्रकार के दुर्भाग्यपूर्ण घटना का प्रयास करते हैं। यदि एक किसी नेता के खिलाफ में कोई टिप्पणी कर दिया जाता है तो कल होकर के पक्ष और विपक्ष के बहुत सारे नेता है जो रोड पर उतर के प्रदर्शन करना शुरू करते हैं, लेकिन उन नेताओं का काम केवल पक्ष और विपक्ष करना है, सच का साथ देना नहीं है। यदि इस प्रकार के दुर्-, दुर्भाग्यपूर्ण घटना के लिए यदि पूरे नेता अगर देश के शान के लिए खड़े हो जाए ना, तो कल से इस देश में इस प्रकार की इस प्रकार की कोई घटना घटाने से पहले कोई सोचेगा और प्रशासन को इस पर सख्त से सख्त कार्रवाई करनी चाहिए था। आगे की और अपडेट के लिए देखते रहिए PUJARI MEDIA NETWORK। तब तक के लिए मोतिहारी के चरखा, चरखा पार्क से मैं संजीत कुशवाहा, जय हिंद।